हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और आज के वीडियो में भाई बात करेंगे कि पाँच लाख एक्स शोरूम कीमत से कम में कौन कौन सी गाड़ियां आपको मिल सकती है इंडिया में, यानी कि भारत में मिलने वाली सबसे सस्ती कारें और जिन पे आप ट्रस्ट कर सकें, क्योंकि ट्रस्ट फैक्टर बहुत बड़ा होता है जब हम गाड़ी खरीदते हैं। नॉर्मली गाड़ी आपको हो सकता है और भी सस्ती मिल जाए, लेकिन अगर उसकी रीसेल वैल्यू नहीं है, मार्केट में उसकी सर्विसिंग आप नहीं करा सकते हैं या एक ट्रस्ट फैक्टर उसके साथ में नहीं होता है, तो फिर आप उस गाड़ी को खरीदने में डरते हैं कि कहीं यार ये गाड़ी ले लूं, कल को इसके पार्ट ना मिले, सर्विसिंग ना हो पाए या मार्केट में इसकी कोई वैल्यू ही ना हो, तो फिर ऐसी गाड़ी खरीदने से आप हमेशा बचें। तो ऐसी छह गाड़ियां मैंने फाइनलाइज की है और आज की वीडियो में उन्हीं छह गाड़ियों के बारे में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले नंबर छह पे अगर मैं बात करूं तो आती है मारुति सेलेरियो, जो कि आपको पेट्रोल में मिलती है और जो नौ सौ अट्ठानवे सीसी के इंजन के ऑप्शन के साथ में आपको मिलती है। लेकिन जो सीएनजी है कि नई वाली सेलेरियो में सीएनजी कब तक आएगी, वो दो महीने का टाइम शोरूम से मुझे पता चला है कि लगभग दो महीने के बाद जो नई वाली मारुति सुजुकी सेलेरियो है उसमें सीएनजी का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। सेलेरियो की जो माइलेज है वो 25 से 26 बताई जा रही है, तो उस हिसाब से आप इसको सबसे ज़्यादा माइलेज देने वाली कार कह सकते हैं और सिटी वगैरह के लिए भाई बेस्ट कार आप लोगों के लिए साबित हो सकती है। तो अगर आपको इस गाड़ी का डिज़ाइन पसंद है और इतनी ज़्यादा माइलेज वाली गाड़ी आपको चाहिए तो आप आसानी से सेलेरियो की तरफ जा सकते हैं। सेलेरियो थोड़ी सी ओवर प्राइस जरूर है कि जिस हिसाब से क्वालिटी या फीचर्स उसमें दिए गए हैं, लेकिन फिर भी जो डिज़ाइन है या माइलेज के लिए अगर आप गाड़ी लेना चाहते हैं तो बिल्कुल आप सेलेरियो की तरफ जा सकते हैं। मारुति का प्रोडक्ट है तो आपको उस हिसाब से कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि सर्विसिंग या जो रीसेल वैल्यू है वो आपको भाई मार्केट में इस गाड़ी की अच्छी नहीं मिलेगी। चौदह इंच के आपको टायर्स मिल जाते हैं और अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है तो सारे जो इंफोटेनमेंट वगैरह के फीचर्स हैं, स्टार्ट स्टॉप का फीचर है या फिर आप ये कह लीजिए कीलेस एंट्री का फीचर है, वो सब कुछ भाई आपको सेलेरियो में मिल सकता है। मारुति सेलेरियो में 313 लीटर का बूट स्पेस आपको मिलता है और 170 एमएम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भाई आपको मिल जाती है। सेलेरियो की जो एक्स शोरूम कीमत है वो है चार लाख निन्यानवे हजार से लेकर छह लाख चौरानवे हजार रुपए तक।
एक चीज आप लोगों से शेयर करना चाहूंगा कि अगर आपके पास भी पुरानी गाड़ी और आप टेंशन में है कि उसके पार्ट आपको मिलेंगे नहीं मिलेंगे मार्केट में, तो उसकी जो टेंशन है वो भाई आप boodmo पे छोड़ दीजिए, क्योंकि boodmo पे हर गाड़ी के आपको पार्ट्स मिल जाते हैं, चाहे नई गाड़ी हो, पुरानी गाड़ी हो, छोटी गाड़ी हो, बड़ी गाड़ी हो, हर गाड़ी के पार्ट्स आपको boodmo पे अवेलेबल मिल जाते हैं। प्ले स्टोर से आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आपने पार्ट मंगा लिया और हो सकता है कि वो गाड़ी में फिट ना हो या कोई भी इश्यू हो तो आप उसको रिटर्न भी कर सकते हैं। टेन डेज की जो रिटर्न पॉलिसी है वो भी आपको boodmo पे मिलती है। तो भाई पार्ट्स की टेंशन छोड़ो और अपनी गाड़ी के साथ खुश रहो। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, आप वहां से भी उसको चेकआउट कर सकते हैं।
उसके बाद नंबर पांच पे अगर मैं बात करूं तो आती है मारुति वैगनार। मारुति वैगनार का आपको सबको पता है कि कैसी लुक है, कैसा स्पेस है और सीएनजी में भी ये गाड़ी आपको मिल जाती है। तो पेट्रोल और सीएनजी दो ऑप्शन आप लोगों के पास हो गए। अगर आप पेट्रोल में या सीएनजी में कोई सा भी ऑप्शन लेना चाहते हैं वैगनार का तो भाई बड़ी आसानी से ले सकते हैं। मारुति वैगनार नौ सौ अट्ठानवे और ग्यारह सौ सत्तानवे दो तरह के इंजन के साथ में आपको मिल सकती है। तो जिस हिसाब की पावर आपको चाहिए आप उस हिसाब से उस गाड़ी में से चूज कर सकते हैं। मारुति वैगनार में जो माइलेज आपको मिलती है वो मिलती है 21 से लेकर 32 तक की, यानी कि पेट्रोल में आपको 21 की माइलेज और सीएनजी में जो 32 की माइलेज है वो आपको इस गाड़ी से मिल सकती है। मारुति वैगनार आपको 5 सीटर के साथ में मिलती है, 13 इंच के आपको टायर्स मिलते हैं बेस मॉडल में, लेकिन जैसे ही आप वीएक्सआई पे जाते हैं तो फिर आपको 14 इंच के टायर्स मिलने शुरू हो जाते हैं। 341 लीटर का बूट स्पेस आपको मिल जाता है और 170 एमएम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भाई वैगनार में आपको मिल जाती है। और एक शोरूम जो कीमत है वो है चार लाख तिरानवे हजार रुपए से लेकर छह लाख पैंतालीस हजार रुपए तक। उसके बाद चौथे नंबर पे बात करें तो आती है मारुति इको। और मारुति इको आपको पता है कि मल्टी यूजेज व्हीकल है, हर तरह का जो काम है वो आप इको में कर सकते हैं, पर्सनल यूज में कर सकते हैं, बाकी सामान वगैरह लाना ले जाना है तो उसके लिए भी इको काफी अच्छी है। और एक बहुत बड़ा सा बूट स्पेस आपको मिलता है 540 लीटर का, तो उस हिसाब से भाई आप काफी अच्छी तरह से अगर low budget में कोई कमाऊ गाड़ी लेना चाहते हैं तो इको उसके लिए आपके लिए best sabit हो सकती है। इको आपको पेट्रोल और सीएनजी दोनों तरह के ऑप्शन में मिलती है और जो माइलेज है वो आपको 16 से लेकर 21 तक की मिल जाती है, यानी कि पेट्रोल में 16 की माइलेज और सीएनजी में 21 की जो माइलेज है वो आपको इको से मिल सकती है। इको आपको 5 सीटर और 7 सीटर दो तरह के ऑप्शन में मिलती है और जो इंजन कैपेसिटी है वो है ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी, तो काफी बड़ा इंजन है इको का, उस हिसाब से आप लोड में इस गाड़ी को बड़े अच्छे तरीके से चला सकते हैं। इको में आपको 13 इंच के टायर्स मिल जाते हैं, 540 लीटर का बूट स्पेस मिलता है और 160 एमएम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको इको में मिलती है। तो इको भी कहीं ना कहीं low budget के बायर्स के लिए काफी बढ़िया गाड़ी साबित हो सकती है और इको भाई दबा के बिकती है और जो मार्केट में रीसेल वैल्यू है वो भी इको की काफी बढ़िया आपको मिल सकती है। इको की जो एक्स शोरूम कीमत है वो शुरू होती है चार लाख तीस हजार से और जाती है पांच लाख साठ हजार रुपए तक। उसके बाद नंबर 3 पे आए तो आती है रिनोल्ट क्विड। रिनोल्ट क्विड भी काफी अच्छी मार्केट में बिक रही है और जिस हिसाब से रिनोल्ट आज की डेट में ग्रोथ कर रहा है, सभी गाड़ियां काफी अच्छे से मार्केट में पकड़ बना रही है। रिनोल्ट क्विड के इंजन में थोड़ी सी आवाज आपको जरूर मिलती है, उसके अलावा जो स्पेस है या ग्राउंड क्लियरेंस है वो काफी अच्छा आपको रिनोल्ट क्विड में मिलता है और जो डिजाइन है वो एक एसयूवी की तरह आपको दिखता है, तो डिजाइन के मामले में काफी बढ़िया गाड़ी आपके लिए क्विड साबित हो सकती है। क्विड आपको केवल पेट्रोल में मिलती है, 799 और 999 सीसी के दो इंजन ऑप्शन के साथ में आपको क्विड मिलती है। तो भाई दोनों में से कोई सा भी इंजन आप चूज कर सकते हैं, जिस हिसाब की पावर आपको चाहिए वो आपके लिए अवेलेबल है। क्विड में जो माइलेज आपको मिलती है वो मिलती है 20 से लेकर 21 तक। 5 सीटर के साथ में गाड़ी आती है और 14 इंच के टायर्स मिलते हैं आपको, दो लीटर का जो बूट स्पेस है वो मिल जाता है और एक सौ चौरासी एम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भाई आपको क्विड में मिल जाती है। और जो एक शोरूम कीमत है क्विड की वो है चार लाख ग्यारह हजार से लेकर पांच लाख छियासठ हजार तक। लेकिन चार लाख ग्यारह हजार में क्विड का जो ऑप्शन आपको मिलता है उसमें आपको एसी मिल जाता है। उसके बाद नंबर दो की अगर बात करें तो आती है मारुति एस्प्रेसो। मारुति एस्प्रेसो की उतनी मार्केट खैर नहीं है, लेकिन अपने आप में एक अच्छे स्पेस के साथ में और अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस के साथ में एस्प्रेसो आपको मिलती है। अगर आपको एस्प्रेसो की लुक्स पसंद है तो आप एस्प्रेसो भी आराम से ले सकते हैं। एस्प्रेसो में जो इंजन परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छी आपको मिलती है, लेकिन मार्केट वैल्यू उस हिसाब से आपको उतनी नहीं मिलती है, क्योंकि इस गाड़ी की जो डिमांड है वो मार्केट में भाई थोड़ी सी कम ही आपको देखने को मिलती है। एस्प्रेसो आपको पेट्रोल और सीएनजी दोनों तरह के ऑप्शन में मिल जाती है। नौ सौ अट्ठानवे सीसी का जो इंजन है वही आपको एस्प्रेसो में मिलता है। पेट्रोल में 21 और सीएनजी में 31 तक की जो माइलेज है वो एस्प्रेसो दे देती है। एस्प्रेसो फाइव सीटर गाड़ी है और तेरह इंच के आपको टायर्स मिलते हैं एस्प्रेसो में, और जो लुक वगैरह है वो आप अपनी आंखों के सामने देख पा रहे हैं। 270 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है और 180 एमएम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भाई आपको एस्प्रेसो में मिल जाती है। और जो एक शोरूम कीमत है वो शुरू होती है तीन लाख अठहत्तर हजार से लेकर पांच लाख तैंतालीस हजार रुपए तक इसकी एक शोरूम कीमत जाती है। लेकिन तीन लाख अठहत्तर हजार में जो स्टैंडर्ड ऑप्शन आपको मिलता है उसमें आपको एसी नहीं मिलेगा। तो उस हिसाब से अगर हम कंपैरिजन करें कि एसी वाली गाड़ियां ही लेनी है तो भाई फिर क्विड दूसरे नंबर पे आएगी और एस्प्रेसो तीसरे नंबर पे चली जाएगी, क्योंकि क्विड से महंगी एस्प्रेसो है एसी वेरिएंट के साथ में। अब अगर बात करें कि cheapest car in india यानी कि भारत में सबसे सस्ती कार कौन सी है, तो वो है मारुति ऑल्टो। मारुति ऑल्टो आपको पेट्रोल और सीएनजी दोनों तरह के इंजन में मिल जाती है। सात सौ छियानवे सीसी का जो इंजन है वो आपको अल्टो में मिलता है। पेट्रोल में 22 और सीएनजी में 31 किलोमीटर पर केजी की जो माइलेज है वो आपको मिल जाती है। फाइव सीटर के साथ में ये गाड़ी आती है। 12 इंच के टायर्स आपको मिलते हैं। 177 लीटर का जो बूट स्पेस है वो आपको अल्टो में मिल जाता है और 160 एमएम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भाई अल्टो में मिल जाती है। और जो एक शोरूम कीमत है वो तीन लाख पंद्रह हजार से शुरू होकर चार लाख बयासी हजार रुपए तक जाती है। लेकिन तीन लाख पंद्रह हजार में आपको अल्टो का स्टैंडर्ड वेरिएंट मिलता है जिसमें कि एसी आपको नहीं मिलता है। एसी वाला अगर वेरिएंट आपको लेना है तो उसकी जो एक शोरूम कीमत होगी वो होगी तीन लाख छियासी हजार। तो अगर मैं एसी वेरिएंट ही कंपेयर करूं फिर भी अल्टो सबसे सस्ती गाड़ी आपको मिलती है तीन लाख छियासी हजार में। इससे नीचे आपको कोई भी एसी के साथ में गाड़ी नहीं मिलेगी। सबसे सस्ती गाड़ी का जो खिताब है वो जाता है अल्टो को, क्योंकि छोटी सी गाड़ी है और पर्सनल यूज में भाई काफी बढ़िया लोगों के लिए साबित हो रही है। तो उस हिसाब से ये छह गाड़ियां मेरी तरफ से फाइनलाइज हैं कि पांच लाख एक्स शोरूम कीमत जो है उससे नीचे नीचे ये गाड़ियां आप आसानी से ले सकते हैं। अब इनमें से कौन सी गाड़ी आपको बढ़िया लगी, कौन सी गाड़ी की लुक पसंद आपको आती है या कौन सी गाड़ी आपके बजट में फिट होती है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है।
मैं सिर्फ एक ही चीज कहना चाहूंगा कि दिखावे के लिए अपने बजट से बाहर जाके गाड़ी खरीदना कोई भी फायदे का सौदा नहीं है। जितना आपका बजट है उसमें ही आपको गाड़ी खरीदनी चाहिए, क्योंकि कर्जा मुक्त जो जिंदगी है वो भाई सबसे बढ़िया होती है। किसी और को दिखाने के लिए या दिखावे के चक्कर में कर्जे पे पैसे लेकर आप गाड़ी खरीद लेते हैं और बाद में फिर परेशानियों का सामना आपको करना पड़ता है। तो उससे बढ़िया यही है कि जितना आपका बजट है वो उतने में ही आप गाड़ी खरीदें और उसी गाड़ी से अपने आप को संतुष्ट रखें। जब आप संतुष्ट रहेंगे तो कोई भी गाड़ी आप लेंगे वो आपको अच्छी ही लगेगी और भाई आपका मन खुश होगा तो फिर सब कुछ अच्छा ही होगा। तो यही था आज का वीडियो। पांच लाख एक शोरूम से नीचे जो गाड़ियां हैं इंडिया में वो आपको बतानी थी और इन गाड़ियों में से भाई कोई सी भी गाड़ी आप अपने बजट के हिसाब से ले सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।